देश की राजधानी दिली के पौश इलाके ग्रेटर केलाश टू से एक हिरान करने वाला वीडियो सामने आए है कैमरे में लाइव चोरी की वारदात दर्ज हुई है तीन चोर आराम से बालकनी की ग्रिल काड़ते हैं खर से सामान चुराते हैं इस दौरान बकाईदा एक चोर चौकलेट खाता है लगभग आदे घंटे से जादा समय तक ये तीनों चोर इस घर में साड़े तीन लाग से जादा की चोरी की वारदात को अन्जाम देते हैं और फिर आराम से रफू चकर हो जाते हैं खास बात ये है कि ये सारी वारदात सीसी टीवी कैमरे में दर्ज हो जाती हैं 28 माई की रात को लगभग ठाई बज़े थे GK2 के इस घर की साइड बालकनी की सीसी टीवी कैमरे में थोड़ी हलचल दिखाई देती है तीन नकाब पोस्चोर पहले घर की बालकनी में लगे लोहे की ग्रिल को काटते हैं आप देख सकते हैं कि चोरों के पास बकाईदा कटर है जिससे वो लोहे की ग्रिल काट रहे हैं उसके बाद एक एक करके तीनों चोर बालकनी में दाखिल होते हैं इसके बाद घर के अंदर का धरवाजा खोला जाता है। अंदर से कीमती सामान लाकर चोर बालकनी में रखते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से लैपटॉप और आईपैड को चोर देखते हैं और बैक से निकाल कर बाहर रखतेते हैं। जब दो चोर घर के अंदर से चीजें बाहर लाकर बालकनी में रख रहे थे। उस दौरान तीसरा चोर बालकनी के बाहर निग्रानी कर रहा होता है। इस दौरान इस चोर को देखिए जो बकाइदा चौकलेट का रेपर फारता है और मजे से चौकलेट खाने लगता है। इस दौरान उसकी शकल भी साफ दिखाई देती है। तक चोर घर में मौजूद रहते हैं। इस दौरान ना तो कोई सिक्रोटी गाड आता है ना ही पुलिस। चोरी की घटना को अंजाम देने के बाद तीनों चोर तसल्ली बक्ष तरीके से आराम से घर से बाहर निकल जाते हैं। चोरी के बाद इसकी रिपोर्ड चितरंजन पार ठाने में लिखवाई गई। दिल्ली पुलिस जल्द ही चोरों को पकड़ने की कोशिश तो कर रही है। लेकिन ये घटना दिल्ली पुलिस पर बड़े सवाल खड़े करती है कि आखिर दिल्ली के पाउश और सेफ माने जाने वाले इलाके जीके टू में इतने अराम से तीन पुलिस की पुलिसिंग और ग्रेटर केलाश जैसे इलाकों की सेफटी पर प्रश्ण चिन लगा दिया है। टाइम्स नावन भारत बिजिटल की रिपोर्ट